आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप अपने whatsapp पे lock kaise lagaye सकते हैं, वो भी बिना किसी ऐप की मदद से, डायरेक्ट whatsapp से ही। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर ले। और अभी तक तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरे whatsapp में किसी भी तरीके का lock नहीं लगा हुआ है। तो अब हमें ऊपर की तरफ यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन मिल रहा है, तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे एक ऑप्शन मिला है सेटिंग्स का, तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है प्राइवेसी का, तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है फिंगरप्रिंट लॉक, तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से हमें इसे इनेबल कर देना है। इसे इनेबल करने के बाद आपको अपने फिंगरप्रिंट को दे देना है। यहाँ पे आने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमें तीन ऑप्शन देखने को मिल रहा है। पहला जो ऑप्शन है इमीडिएटली का, दूसरा जो ऑप्शन है आफ्टर वन मिनट का, तीसरा जो ऑप्शन है आफ्टर थर्टी मिनट्स का। यानी कि यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप अपने whatsapp से बाहर आते हैं तो आपका जो lock है वो कितनी देर बाद लगेगा, इमीडिएटली लग जाएगा या फिर एक मिनट बाद या फिर थर्टी मिनट्स बाद। तो आप इस तरीके से यहाँ से सिलेक्ट कर लें। तो यहाँ से हम इमीडिएटली पे सिलेक्ट कर लेंगे। इमीडिएटली सिलेक्ट करने के बाद अब हमें यहाँ पे कुछ नहीं करना है, हमें डायरेक्ट यहाँ से बाहर आ जाना है। तो चलिए हम बैक चलते हैं। तो यहाँ पे मैं whatsapp से बाहर आ चुकी हूँ। अब चल के देखते हैं हमारे whatsapp पे lock लगा या फिर नहीं। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारे whatsapp में फिंगरप्रिंट लग चुका है, वो भी बगैर किसी ऐप की मदद से। सो I hope कि आपको ये छोटी सी जानकारी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक भी करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you for watching my video.